hello friends, मैं रेनू आप सभी का स्वागत करती हूँ फिर से Renu the kitchen channel पे। तो दोस्तों, आज मैं बहुत ही बढ़िया स्नैक लेके आई हूँ, आलू से जो बनाएंगे हम। अगर आप सभी ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, क्यों आप सभी को मेरे चैनल पे अच्छी रेसिपियाँ देखने को मिलेंगी। और बेल आइकन बटन क्लिक करना ना भूलिएगा। देखिए कितने क्रिस्पी और बहुत ही मज़ेदार बने हैं। चलिए दोस्तों बना लेते हैं। उसके लिए मैंने यहाँ पे आलू ले लिए हैं। आलूओं को मैंने अच्छे से धो लिया है। इनको मैं कट कर लूँगी छील के। यहाँ पे देखिए आलूओं को मैंने छिकल निकाल दिया है और इस साइज़ में मैंने इनको काट लिया है और मैंने इनको बॉईल भी कर लिया है। देखिए हमें बॉईल ऐसे चाहिए, ज़्यादा हमें बॉईल नहीं करना है, हमें कम बॉईल करना है। ये देखिए इतना बॉईल करना है कि हमारे आलू इतने टूट सकें, ज़्यादा बॉईल नहीं करना है वरना वो हमारे स्नैक अच्छे नहीं बनेंगे। चलिए यहाँ पे ये ठंडे भी हो चुके हैं, गर्म नहीं है। तो इसमें मैं डाल रही हूँ दो चम्मच कॉर्नफ्लोर। बहुत ही बढ़िया स्नैक है, बच्चों को भी काफ़ी पसंद आएगा। जब भी मन हो बना सकते हैं आप, बना के खा सकते हैं अपने घर पे। अब इसमें मैं डाल रही हूँ थोड़ी सी चिली फ्लेक्स, ब्लैक पेपर, आधी चम्मच इसमें मैं ब्लैक पेपर डालूंगी। अब इसको हम मिला लेंगे और इसमें मैं डालूंगी आधी चम्मच मैगी मसाला। इसका टेस्ट काफ़ी अच्छा आएगा मैगी मसाले से। अब इसमें मैं डाल रही हूँ टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक और इन सब चीज़ों को हम अच्छे से मिला लेंगे। अब ये देखिए यहाँ पे मैंने अच्छे से मिला लिया है। तो चलिए यहाँ पे कढ़ाई भी रख दी थी मैंने, तेल गरम हो चुका है अच्छा। तो इसमें मैं अब डालूंगी अपने आलू जो हमने अभी सब कुछ मिला के रखे थे उसमें। अब इसको हम कर लेंगे फ्राई बढ़िया से, जब तक क्रिस्पी नहीं हो जाते इनको हम फ्राई करेंगे और चलाते रहेंगे आलूओं को। बहुत ही टेस्टी बनेगा, इसको आप सॉस से एंजॉय करिए, बहुत मज़ेदार बनेगा हमारा स्नैक। ये देखिए दोस्तों सिक चुके हैं ये बढ़िया तरीके से। अब इनको मैं निकाल लूँगी एक प्लेट में। इसी तरीके से जो बाकी के भी आलू हैं उनको मैं इसी तरीके से सेक लूँगी। ये देखिए, तो देखिए यहाँ पे मैंने आलूओं को निकाल लिया है एक प्लेट में। देखिए देखने में काफ़ी अच्छे लग रहे हैं, बहुत ही मज़ेदार भी लग रहे हैं। देखिए दोस्तों ये सिक्के तैयार हो चुके हैं, मैंने एक प्लेट में निकाल लिया है। देखिए वाह, बहुत ही टेस्टी लग रहे हैं। अब इसमें मैं थोड़ा सा और डालूंगी ऊपर से मसाला, मैगी मसाला डालूंगी आधी चम्मच। इसके टेस्ट से काफ़ी अच्छे लगेंगे हमारे आलू। और इसमें थोड़ा सा और मैंने नमक डाल दिया, ज़्यादा नहीं।
अब इसको हम मिला लेंगे। अब आप इसको चाय से एंजॉय करिए या फिर कुछ बढ़िया खाने का मन हो रहा हो, आप ऐसे बना के खा सकते हैं। अगर आप सभी को मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें तथा शेयर ज़रूर करें और प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आप सभी को मेरी रेसिपीज़ कैसी लगती हैं। धन्यवाद, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.